नमस्कार दोस्तों, मैं एस के सिंह अपने और आपके YouTube channel Appsraja में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, भारत सरकार ने नेशनल हाईवे से गुजरने वाले सभी चार पहिया वाहनों के लिए एक दिसंबर दो हज़ार उन्नीस से Fastag को अनिवार्य कर दिया है। मतलब यदि आपने अपने वाहन पर एक दिसंबर दो हज़ार उन्नीस से Fastag नहीं लगाया तो अब आपको टोल प्लाजा पर दुगना पैसा देना पड़ सकता है और आपको कई अन्य तरह की परेशानियों का भी सामना करना पड़ सकता है। तो दोस्तों, इन परेशानियों से बचने के लिए आपको अब Fastag लगाना जरूरी है और इसके बहुत सारे फायदे हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि Fastag क्या है और यह कैसे काम करता है, Fastag आपको कैसे मिलेगा, कहां से मिलेगा, Fastag के लिए किन किन डॉक्यूमेंट्स की जरूरत है, Fastag को आप कैसे यूज करेंगे और Fastag के क्या बेनिफिट है। ये सारी बातें आपको Full information के साथ इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो दोस्तों, कहीं मत जाइएगा, शुरू से अंत तक वीडियो को जरूर देखिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, दोस्तों तक शेयर कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि हर नई वीडियो आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, सरकार द्वारा एक दिसंबर दो हज़ार उन्नीस से Fastag को अनिवार्य करने के बाद से सभी चार पहिया वाहन के मालिकों में ये उत्सुकता बढ़ गई है कि Fastag क्या है, Fastag को कैसे यूज करेंगे, Fastag के क्या बेनिफिट है और Fastag कहां से मिलेगा। तो दोस्तों, मैं आपको एक एक पॉइंट करके बताता हूं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि Fastag क्या है और यह कैसे काम करता है। तो दोस्तों, Fastag एक इलेक्ट्रॉनिक टोल कलेक्शन तकनीक है जो national highway of toll plaza पर उपलब्ध है। यह तकनीक रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन के प्रिंसिपल पर काम करता है। इस टैग को वाहन के विंडस्क्रीन पर लगाया जाता है ताकि टोल प्लाजा पर मौजूद सेंसर इसे रीड कर सके। जब कोई वाहन टोल प्लाजा पर Fastag लेन से गुजरती है तो ऑटोमेटिक रूप से टोल टोल चार्ज कट जाता है। इसके लिए वाहन को रुकना नहीं पड़ता है और एक बार जब आप Fastag ले लेते हैं तो आपको पांच साल ये Fastag एक्टिवेट रहता है और समय समय पर सिर्फ इसको रिचार्ज करना पड़ता है। और दूसरा पॉइंट है दोस्तों कि Fastag कैसे मिलेगा। तो दोस्तों, अपने वाहन के लिए Fastag खरीदना बड़ा ही आसान है। जब आप नई गाड़ी खरीदते हैं तो डीलर आपको Fastag वहीं से दे देता है। वहीं पुरानी वाहनों के लिए इसे नेशनल हाईवे के पॉइंट ऑफ सेल से खरीदा जा सकता है। इसके अलावा Fastag को प्राइवेट सेक्टर के बैंकों से भी खरीदा जा सकता है। इनका tie up National Highway Authority of India से होता है। इनमें Syndicate Bank, Axis Bank, H D F C Bank, S B I Bank और आई सी आई सी आई बैंक से प्राप्त कर सकते हैं। आप चाहे तो पेटीएम से भी Fastag खरीद सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, पेटीएम ऐप पर भी Fastag उपलब्ध है, वहां पर आपको कैशबैक का भी फायदा मिल सकता है। तो दोस्तों, आप पेटीएम से भी Fastag खरीद सकते हैं। और तीसरा पॉइंट है दोस्तों, Fastag के लिए किन किन डॉक्यूमेंट्स की जरूरत होगी। तो दोस्तों, यदि आप Fastag खरीदना चाह रहे हैं तो आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स को रेडी रखना अनिवार्य है। तो दोस्तों, अगर आप किसी भी पॉइंट ऑफ सेल से Fastag खरीद रहे हैं तो आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स देने होंगे। आपको इन डॉक्यूमेंट्स की ओरिजिनल कॉपी भी साथ में ले जानी होगी ताकि वेरीफाई किया जा सके। इनमें वाहन का रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट यानी आर सी, वाहन मालिक का पासपोर्ट साइज फोटो और के वाई सी डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए।
इनमें आप driving licence, PAN card, passport, voter I D card या आधार कार्ड शामिल हो सकता है। डॉक्यूमेंट्स की जरूरत इसे बात पर निर्भर करता है कि आप वाहन प्राइवेट या कॉमर्शियल है। और दोस्तों चौथा पॉइंट है कि आप इसे कैसे इस्तेमाल करेंगे, यानी Fastag को आप कैसे इस्तेमाल करेंगे। तो सबसे पहले तो Fastag के लिए आपको प्लास्टिक कवरिंग उतार कर इसे वाहन के विंड स्क्रीन पर लगाना होगा। पहली बार इस्तेमाल कर रहे यूजर को इसे अपने ऑनलाइन वॉलेट से लिंक करना होगा। इसके लिए उन्हें उस बैंक के वेबसाइट पर जाना होगा जिनसे Fastag खरीदा गया है। उसके बाद दिए गए स्टेप को फॉलो करना है। फॉलो करने के बाद आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इस वॉलेट को ऑनलाइन रिचार्ज किया जा सकता है। Fastag अकाउंट से हर बार पैसे कटने के बाद इसका एक एस एम एस अलर्ट भी आपको मिलेगा। और ये दोस्तों बहुत ही ईजी है, आप आसानी से इसे कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात की Fastag के आखिर फायदे क्या हैं। तो दोस्तों Fastag इस्तेमाल करने का सबसे बड़ा फायदा यह है कि टोल प्लाजा पर अब आपको लंबी लाइन लगाने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी। साथ ही पेमेंट की सहूलियत की वजह से किसी को नकदी साथ में रखने की जरूरत नहीं होती। टोल प्लाजा पर पेपर का इस्तेमाल भी कम होता है। लेन में वाहनों की लंबी लाइन कम होने की वजह से प्रदूषण भी कम होता है। Fastag के इस्तेमाल पर कई तरह का कैशबैक और अन्य ऑफर भी उपलब्ध है। तो दोस्तों तो दोस्तों Fastag से रिलेटेड किसी अन्य तरह की जानकारी जानने के लिए कमेंट्स बॉक्स में जरूर लिखिए। मैं आपकी पूरी कोशिश करूंगा आपके सवालों को जवाब देने के लिए। और दोस्तों ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों तक शेयर जरूर कीजिए ताकि उनको भी Fastag से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन मिल सके। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। खुश रहें, मस्त रहें, स्वस्थ रहें। जय हिंद, जय भारत।